हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो मैं आज फिर से एक रीडिंग करने वाली हूँ और ये रीडिंग collective reading है, टाइमलेस रीडिंग है और जनरल रीडिंग है। इसीलिए आप अपनी अपनी सिचुएशन से अपने आप को ओपन रखें और मैसेज को यहाँ पर लें। ओके, और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। ओके, तो मैं यहाँ पर रीडिंग स्टार्ट करती हूँ और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए उस उसका मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। ओके, तो मैं यहाँ पर रीडिंग स्टार्ट करती हूँ कि मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर के लिए क्या अर्जेंट मैसेज है, क्या मैसेज देना चाहते हैं, ईश्वर का क्या संदेश है, आप क्या संदेश है, क्या संदेश है, ईश्वर क्या संदेश देना चाहते हैं मेरे सब्सक्राइबर्स को, ईश्वर क्या संदेश देना चाहते हैं मेरे सब्सक्राइबर्स को। फर्स्ट कार्ड आया है सोलमेट। मैं सभी कार्ड्स निकाल लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी क्या संदेश है। Okay, victim, complete, thank you thank you so much, grief, one card सो लूँगी मैं यहाँ पर। Thank you thank you so much. Okay, यहाँ से मैं टेरोट से देखूंगी। Thank you universe, thank you so much, thank you. क्या संदेश है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए, क्या संदेश है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए, क्या संदेश है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए। एंड क्या संदेश है, क्या संदेश है, क्या संदेश है मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए। Thank you, thank you angels. क्या संदेश है, thank you universe, thank you so much. क्या संदेश है मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए, thank you universe. Okay, यहाँ पर थ्री कार्ड्स निकले हैं, seven of wands, two card और universe angels, two cards. Okay, ये वाला लूँगी, क्वीन ऑफ वैंड्स। ओके, मैं यहाँ पर आपको बताऊं कि आपके ईश्वर, आपके परमेश्वर अभी आपको क्या मैसेज यहाँ पर देना चाहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आपको मैसेज आपके लिए यही है कि आपको किसी किसी को यहाँ पर डेक का लास्ट का death, six of cups, five of swords, ओके, मैजिशियन। यहाँ पर देखो किसी किसी की आ, सब अपनी अपनी सिचुएशन से यहाँ पर मैसेज लेंगे। किसी किसी की यहाँ पर बहुत ज़्यादा हार्ट की अवेकनिंग की जा रही है, हार्ट चक्रा पर हीलिंग है, ठीक है। क्योंकि किसी किसी के देखो क्या होता है ना कि जब हम पीछे की चीज़ों को आ, पीछे की चीज़ों को हम छोड़ नहीं पाते, पीछे पास्ट में कुछ चीज़ें ऐसी रहती हैं जो बार बार कहते हैं ना, हमारा जब हार्ट चक्रा ब्लॉकेज उस चीज़ में रहते हैं, हमारे दिल के अंदर कोई एक टीस सी रहती है, एक जिस चीज़ को हम कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। एक हमारा जो मन हमेशा एक विचलित रहता है, मन में हमेशा एक डाउट्स आते रहते हैं, ठीक है, एक कन्फ्यूज़न एक बराबर बना रहता है। एक ये पास्ट का कोई पर्सन ऐसा हो सकता है जहाँ पर आपको कहते हैं ना, जिस जिस चीज़ से बचने की ज़रूरत है उस पास्ट के पर्सन से या पास्ट की एनर्जी से या पास्ट में कुछ चीज़ें ऐसी हुई थी जिसकी वजह से आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक हुआ था, बहुत ज़्यादा आप उस चीज़ में सफरेशन में रहे थे और काफ़ी आपने शायद अकेले टाइम आपने निकाला है, अपनी चीज़ों के साथ अपने आप पर शायद काम किया है। किसी किसी के साथ ये सिचुएशन मुझे नज़र आ रही है और किसी की ये है कि आपने है ना उन सब चीज़ों को बहुत हद तक कंप्लीट किया है यहाँ पर, क्योंकि डे का लास्ट का डेथ का था। डेथ मतलब एक कंप्लीट करना चीज़ों को, फिर से एक न्यू बिगनिंग करना, नई जर्नी का स्टार्ट होना और अपनी पावर्स में आना और एक एक ट्रांसफॉर्मेशन को बताता है, ठीक है। जो रीडिंग का पूरा सार डे के लास्ट कार्ड में निकलता है, तो एक ट्रांसफॉर्मेशन में यहाँ पर देख रही हूँ, एक किसी किसी की चीटिंग के धोखे से आप उस चीज़ों को बहुत इजीली आप समझ रहे हो, जो पास्ट में चीज़ें हुई थी आपके साथ, उन सब चीज़ों को आप बहुत हद तक एक बाउंड्री आपने क्लियर करी है, एक कहते हैं ना एक घेरा बनाया है आपने अपने इर्द गिर्द, एक सुरक्षित घेरा आपने बना रखा है यहाँ पर। आपके लिए संदेश ये भी है कि आपको वो चीज़ आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि पास्ट की जो चीज़ें आपको बार-बार एक दिल दुखता है, बार-बार चीज़ें जो कंप्लीट करते हैं लेकिन कंप्लीट होते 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 फिर वहीं पर हम पहुंच जाते हैं, तो यहाँ पर उन सब चीज़ों को आपको कंप्लीट करने की ज़रूरत है। और बहुत हद तक यहाँ पर किसी किसी की कंप्लीट भी देख रही हूँ, क्योंकि डेथ का कार्ड था यहाँ पर। डेथ मतलब एक न्यू बिगनिंग, ओके, ट्रांसफॉर्मेशन को बता रहा है। आपने बहुत हद तक पास्ट की चीज़ों को अपने आने तक रोक दिया है, एक सुरक्षित एक बाउंड्री, एक कहते हैं ना अपने आप को प्रोटेक्ट करना। यहाँ पर किसी के लिए वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं, किसी किसी के लिए यहाँ पर करियर से रिलेटेड या फाइनेंशियली रिलेटेड।
बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी कि जो आपको आपके सही रास्ते पर चलने से रोकती थी। एक सही रास्ता शायद एक आ, सही डायरेक्शन शायद आपको मिल नहीं पाता था। एक कहते हैं ना आ, किसी का ज़रिया या कोई ज़रिया अपने हाथ लग जाना, कोई चीज़ अपने हाथ लग जाना और जिसकी वजह से हम तर जाते हैं और बहुत सारी चीज़ों को हम अच्छे से कंप्लीट यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है। तो किसी किसी के लिए यहाँ पर मैं देख रही कि बहुत ज़्यादा आपने उन सब चीज़ों को अपनी फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए एक कहते हैं ना सेक्रीफाइस करना यहाँ पर बहुत हद तक शायद आपने अपनी सिचुएशन के बाद एक सेक्रीफाइस किया है। तो वो कहते हैं ना वो चीज़ों को कंप्लीट करता है कहीं ना कहीं वो एक टाइम को निकाल देना, जो एक बुरा वक्त था उस वक्त को निकाल देना बहुत आराम से और बहुत पीसफुली। यहाँ पर किसी किसी के लिए देख रही हूँ कि आपने बहुत ज़्यादा अपने ऊपर काम किया है, मेडिटेशन, ध्यान, योगा और एक कहते हैं ना एक बहुत ऐसी साइकिल से बाहर आए हो जहाँ पर आपका हार्ट चक्रा भी ब्लॉक था, जहाँ पर आप लिटरली बहुत सारी चीज़ों को आप, आपकी एनर्जी, मुझे ऐसा लगता आपकी एनर्जी है ना जहाँ जानी थी वहाँ नहीं जाके कहीं और आप अपनी एनर्जी को लगा रहे थे, ठीक है। ईश्वर हमें एनर्जी पूरी देता है, लेकिन अब उस एनर्जी को कहाँ किस वक्त लगाना है ये शायद आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अब आपने ये अपने आप को कंप्लीट किया है, पास्ट की एनर्जी से अपने आप को निकाला है, अपने आप को प्रोटेक्ट कर रखा है और प्लस आप जिस एक पर्टिकुलर एक रास्ते को पकड़ लेना, ठीक है, क्योंकि कार्ड सोलमेट का है यहाँ पर। मैं इस कार्ड को हमेशा मेडिटेशन, ध्यान, योगा, एक चीज़ पर फोकस बना के रखना और पीछे की चीज़ों को छोड़ देना, उस चीज़ में मैं हमेशा इसको देखती हूँ। तो कहीं ना कहीं जब कहते हैं ना कि हम एक एक जो हमें हमारे ब्लॉकेज होते हैं उन सब चीज़ों को साइड कर देते हैं, ठीक है, हम उसकी तरफ ध्यान नहीं देते और पर्टिकुलर हमें जहाँ जाना एक सही रास्ता हमें मिल जाता है उस चीज़ पर हम ध्यान देने लगते हैं। तो हम क्या करते हैं, एक हमारे इर्द गिर्द एक बाउंड्री क्रिएट करते हैं ना कि हाँ मुझे अब उन सब चीज़ों में नहीं पड़ना, मुझे सिर्फ आगे की तरफ फोकस यहाँ पर करना है, ठीक है। डेफ ये बात कंफर्म है कि आप पूरे हैंग हो रखे थे, इसी वजह से आपकी एनर्जी एक गलत डायरेक्शन में जा रही थी। लेकिन अब मैं यहाँ पर देख रही हूँ आपके ईश्वर का संदेश है कि वो एक टाइम था, वो एक दौर था, बहुत आपने कंप्लीट किया है चीज़ों को। अब यहाँ पर आपका हार्ट चक्रा की हीलिंग की जा रही है। काफ़ी हद तक आप पुरानी चीज़ों को टाटा बाय बाय करते करते एक सही डायरेक्शन को आपने चूज़ किया, एक सही रास्ता आपने पकड़ लिया है और कहीं ना कहीं आपकी बहुत हेल्प की है आपके एंजल्स ने, आपके फरिश्तों ने, आपके ईश्वर ने।
क्योंकि यहाँ पर क्वीन ऑफ वैंड्स का कार्ड, ये एक आपका जो कहते हैं ना कि जब हम टूटे हुए रहते हैं, बिखरे हुए रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हमें हर्ट करती हैं, परेशान करती है, तब हम नहीं आगे बढ़ पाते हैं। लेकिन जब कहते हैं ना कि जब हमारी एनर्जी सही दिशा में आ जाती है तो डेफिनेटली हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है, हमारा कॉन्फिडेंस लेवल अप हो जाता है, जहाँ पर हम सिर्फ अपनी चीज़ों के ऊपर फोकस रखते हैं, अपनी चीज़ों के ऊपर ध्यान लगाते हैं और उन सब तमाम चीज़ों के प्रति हम अपनी एक प्रोटेक्शन शील्ड तैयार कर लेते हैं। डेफिनेटली टेन ऑफ व्हील्स, यहाँ पर आपने बहुत हद तक बहुत एक आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, बहुत अच्छी लग्जरी लाइफ को मैनिफेस्ट कर रहे हो, प्यार को मैनिफेस्ट कर रहे हो और अपने आप को प्रोटेक्ट यहाँ पर कर रहे हो। एक गलत दिशा से निकलकर आप सही दिशा में आप जा रहे हो, एक सही रास्ते पर हो आप, तो उस चीज़ को आपको भूलने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरीके से आप काम कर रहे हो उसी तरीके से आपको काम करने की यहाँ पर ज़रूरत है। बहुत जल्दी यहाँ पर आपको जो एक, एक सही रास्ते पर आप जो चल पड़े हो उसमें आपको सक्सेस भी यहाँ मिलेगी। सक्सेस मुझे यहाँ पर आपकी फैमिली से रिलेटेड दिख रही है, सक्सेस मुझे यहाँ पर आपकी करियर से दिख रही है और आपकी एनर्जी को भी प्लस यहाँ पर बैलेंस किया जा रहा है। क्वीन ऑफ वैंड्स का कार्ड मुझे यहाँ पर ये बता रहा है कि जो अभी तक आप जिस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे थे, बहुत सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट नहीं कर पा रहे थे, तो उन सब चीज़ों को आप कंप्लीट करते हुए आगे की तरफ बढ़ रहे हो और अच्छी पॉजिटिव पॉजिटिव एनर्जी को आप मैनिफेस्ट कर रहे हो और आगे भी आपको करते रहना है। क्यों? क्योंकि आपको एक जो उल्टी डायरेक्शन में आप अभी तक अपनी एनर्जी को लगा रहे थे, अब आपकी एनर्जी सही दिशा में सही रास्ते पर आपकी जा रही है, सही रास्ते पर हो। इसी तरह से अपने आप को प्रोटेक्ट करते रहना है और आगे की तरफ बढ़ना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको मेडिटेशन, ध्यान, योगा करने के लिए बोला जा रहा है, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, अपनी एनर्जी को यहाँ पर बैलेंस करने के लिए बोला जा रहा है। ठीक है, किसी किसी की लाइफ में यहाँ पर सोलमेट भी आ सकता है, कोई किसी को लाइक करता है, पसंद करता है, तो डेफिनेटली वो उससे शादी करना चाहते हैं, तो वो भी उसको मैनिफेस्ट कर रहा है, तो बहुत हद तक वो चीज़ें भी, वो पर्सन भी आपकी लाइफ में आ सकता है यहाँ पर। ठीक है, मैं यहाँ पर अब एनर्जी डेक से लेती हूँ आपके लिए कि एंजल्स ईश्वर का क्या संदेश है आपके लिए। Thank you angels, thank you so much. क्या संदेश है ईश्वर का, क्या संदेश है ईश्वर का मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए, क्या संदेश है ईश्वर का, क्या संदेश है। Thank you angels, thank you so much. क्या संदेश है? ओके, फर्स्ट कार्ड आया है आपका स्ट्रेटजी, जो कि मैं बोल रही थी अभी आपको कि आपको सही रास्ते पर हो, आपको सिर्फ मैनिफेस्ट करना है और प्लानिंग करनी है। यहाँ पर थ्री कार्ड्स निकल गए हैं। ठीक है, बिल्कुल, ये देखिए आपके कार्ड्स जो मैं अब भी रीडिंग में आपको बता रही थी, आपको स-, आप सही रास्ते पर हो। ओके, सही रास्ते पर हो, सही एक, एक बहुत पॉजिटिविटी को मैनिफेस्ट कर रहे हो आप। आपको क्या करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन, ध्यान, योगा करने की ज़रूरत है, ठीक है। आपको पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करने की ज़रूरत है, स्ट्रेटजी बना के, बनाने की ज़रूरत है, समय के अनुसार यहाँ पर काम करने की ज़रूरत है। जितनी ज़्यादा प्लानिंग प्लॉटिंग करोगे उसके अनुसार अपने काम को करोगे, ठीक है, तभी आपके काम की यहाँ पर कंप्लीट वहाँ पर हो पाएगा। जो अभी तक आप शायद मिस कर रहे थे इन सब चीज़ों को, मैनिफेस्ट कर रहे थे लेकिन हो नहीं पा रहा था, वो इसी वजह से नहीं हो पा रहा था क्योंकि यहाँ पर आपके काफ़ी चक्रास ब्लॉक थे, लेकिन आपने बहुत हद तक उन सब चीज़ों को यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हो, ठीक है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा बोला जा रहा है, संदेश यही है कि ये टाइम आपका बहुत पॉजिटिव टाइम है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको अपनी एनर्जी को बैलेंस करना है, मेडिटेशन, ध्यान, योगा आपको करने की ज़रूरत है, पीस और शांति में रहने की ज़रूरत है। जो मैनिफेस्ट आप कर रहे हो अपनी लाइफ में, डेफिनेटली वो चीज़ें आपकी तरफ आ रही हैं। वो गेट है जो एक बंद था वो ओपन किया जा रहा है। यहाँ पर अबंडेंस मैं काफ़ी देख रही हूँ, ठीक है, अधिकता देख रही हूँ, अधिकता किसी किसी की लाइफ में इमोशनली देख रही हूँ, किसी की लाइफ में कोई सोलमेट आ रहा है, कोई पर्सन आ रहा है जिसको वो चाहते हो, और किसी किसी की लाइफ में करियर रिलेटेड मैं, अ, फाइनेंशियली ग्रोथ देख रही हूँ। यहाँ पर किसी के लिए कुछ चीज़ें ऐसी थी जो दिल से चाहते थे वो नहीं हो पा रही थी, तो यहाँ पर सिर्फ आपको एक जो मैनिफेस्ट करो उसे करो, प्लानिंग करना है, प्लॉटिंग, क्योंकि समय आपके साथ में है, ठीक है। बहुत पॉजिटिव टाइम है, आपको फर यहाँ पर बहुत नज़र आ रहे होंगे। एंजल्स डेफिनेटली ईश्वर आपको कुछ ना कुछ साइन दे रहे, कुछ ना कुछ बता रहे हैं आपको कि आपके साथ कुछ बेटर होने वाला है, कुछ अच्छा होने वाला है। तो उसके लिए खुश, जितना ज़्यादा खुशी खुशी उसका वेलकम करोगे उतनी ही ज़्यादा आप अपने, अपने जीवन में और अपनी लाइफ में उतनी ज़्यादा खुशियों को मैनिफेस्ट करोगे, उतनी ही ज़्यादा आप अधिकता को, अबंडेंस को मैनिफेस्ट यहाँ पर करोगे। आपकी एनर्जी अभी ऐसी है, अ, फ्रेंड्स के जितना ज़्यादा आप पॉजिटिव होके पीस में, शांति में रहकर जो चीज़ मैनिफेस्ट करोगे, एंजल्स आपके साथ है, प्रॉपर आपको यहाँ पर गाइडलाइंस दी जा रही हैं। आपको प्लानिंग से प्लानिंग के अनुसार यहाँ पर चलने की ज़रूरत है। ओके, मैं यहाँ पर एंजल डेक से देखती हूँ। थैंक यू क्या संदेश है, क्या संदेश है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए, क्या संदेश है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए। ये मैं बार बार बोल रही हूँ कि अपने आप को सिर्फ बैलेंस रखना है, पीस में रखो, शांति में रखो। बहुत सारी चीज़ों को आपने कंप्लीट किया है, जितना ज़्यादा आप पॉजिटिव रह के मैनिफेस्ट करोगे, मैनिफेस्टेशन आपका यहाँ पर काम करेगा। Okay, thank you, thank you so much. क्या संदेश है मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए? One card universe, one card.
ओके, ये भी निकला है साथ में, हम इन्हें भी लेंगे। टू कार्ड्स हैं। फर्स्ट कार्ड आपका आया था फेथ। बिल्कुल डेफिनेटली यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आपको सिर्फ अपने ऊपर विश्वास रखना है, अपना एक कॉन्फिडेंस यहाँ पर बनाकर रखने की ज़रूरत है, ठीक है। क्योंकि आपके हार्ट चक्रा जो कि अभी तक आप, आ, आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक था, इसीलिए आपकी जो भी इच्छाएँ थी या कुछ सक्सेस आपको नहीं मिल पा रही थी, जो सफलता थी जो अभी तक रुकी पड़ी थी, जो कुछ चीज़ों को यहाँ पर कंप्लीट करने की ज़रूरत थी, इसी की वजह से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपका हार्ट चक्रा अब ओपन किया, जिसकी वजह से आप हैप्पी होने वाले हो। हैप्पी रहोगे तो अच्छी अच्छी चीज़ों को यहाँ पर मैनिफेस्ट करोगे। जब मैनिफेस्ट करते हो तो क्या करना है, अपने ऊपर विश्वास रखना है कि हाँ जो मैं मांग रहा हूँ ईश्वर से, ईश्वर मुझे यहाँ पर दे रहा है। थोड़ा सा यहाँ पर अपने ऊपर ट्रस्ट करने की ज़रूरत है, अपने आप पर विश्वास करो और दूसरों के ऊपर भी विश्वास करने की ज़रूरत है। जब हम एक, एक कहते हैं ना, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई हैं लाइफ में शायद जो विश्वासघात हुआ है, शायद दिल टूटा है आपका, तो यहाँ पर के, यहाँ पर ईश्वर आपको बताना चाहते हैं कि सब टाइम एक जैसा नहीं होता है, ठीक है। कभी-कभी टाइम ऐसा होता है कि हम जिससे जो अपेक्षा करते, जो उम्मीदें लगा के रखते हैं, वो चीज़ें वहाँ पर नहीं हो पाती हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमेशा ही वही आपकी लाइफ में होता रहेगा। ओके, तो यहाँ पर सिर्फ आपको बोला जा रहा है कि सिर्फ अपने आप को ओपन रखना है, खुला रखना है, अपने आप पे ट्रस्ट करो और दूसरों के ऊपर भी ट्रस्ट करो। यहाँ पर आपको सब दूर लव, प्यार, सब दूर वही नजर आएगा। ओके, एंड सेकेंड कार्ड था मास्टर फॉरगिवनेस। यहाँ पर डेफिनेटली आपके ईश्वर का संदेश है कि जिस किसी ने भी आपके साथ कुछ किया है, चीटिंग की है, किसी ने कुछ किया है, या करियर प्लेस पे कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जो आपकी, आ, आपके अंदर ब्लॉकेज आई हैं, जो आप, आप जो चाहते थे आपकी लाइफ से वो रुका है, तो डेफिनेटली जिसकी वजह से हुआ उसे यहाँ पर माफ़ करने की आपको ज़रूरत है, ठीक है। आप एक सही पथ पर हो, एक सही रास्ते पर हो, एक लाइट और प्रकाश की तरफ हो, ठीक है। यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि जितना आप दिल से काम लोगे उतनी ही ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पर माफ़ कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पर आपको हीलिंग दी जा रही है और हीलिंग यहाँ पर इस तरीके से दी जा रही है कि आपको हर चीज़ अब पॉसिबल नज़र आने लग जाएगी। ये टाइम आपका है तो इस टाइम को आपको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने की ज़रूरत है। ओके, यहाँ पर आगे है माय गॉड लाइट एक्टिवेशन। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ईश्वर का आपके लिए संदेश है कि आप एक लाइट वर्कर हो, खुद शाइन करते हो, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि सिर्फ आपको अपने अंदर झांकने की ज़रूरत है, अंदर से आपके लिए क्या आवाज़ आती है उसे महसूस करने की ज़रूरत है यहाँ पर, ठीक है। जो भी आपकी तरफ गाइडलाइंस आती है, जो भी आपको आपके अंदर से थॉट्स आते हैं, उसे लाउडली, उसे क्लियर समझने की ज़रूरत है, क्लियर उसे देखने की ज़रूरत है, क्योंकि आप एक ऐसे रास्ते पर हो जहाँ पर आपको प्रकाश ही प्रकाश दिखाया जा रहा है, लाइट ही लाइट यहाँ पर दिखाई जा रही है, ठीक है।
क्योंकि आप खुद एक ये ये इस कार्ड्स को देख रहे हो कितना शाइन कर रहा है ये cards. Okay, white white light है ये। तो यहाँ पर आपको सिर्फ आपको जितना ज़्यादा आप पॉजिटिव रहोगे उतनी ज़्यादा आप पॉजिटिविटी को यहाँ पर अट्रैक्ट करोगे। ओके, हम्म, यहाँ पर आपको फिर यही बोला जा रहा है कि आपको सिर्फ अपनी ट्रू सेल्फ से यहाँ पर जुड़ने की ज़रूरत है, आपको उस डार्कनेस से बाहर निकलने की ज़रूरत है जो आपको पीछे की तरफ लेके जाती है। ठीक है, आपको सिर्फ आगे की तरफ देखना है और आगे क्या है, पीछे तो पीछे हो गया है, ठीक है, वो डार्कनेस है पीछे, लेकिन लाइट कहाँ है, प्रकाश कहाँ है, एक सही रास्ता आपको कहाँ नजर आएगा, वो सिर्फ आगे की तरफ देखने से ही आपको पता चलेगा। तो सिर्फ आपको आगे चलो, आगे देखो, वहाँ प्रकाश ही प्रकाश है आपके लिए। आप जो मैनिफेस्ट कर रहे हो वो आपको यहाँ पर दिया जा रहा है। किसी किसी के लिए मैं देख रही हूँ किसी का रूट चक्रा मैं यहाँ पर ओपन होते हुए देख रही हूँ, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पर ईश्वर यहाँ पर संदेश देना चाहते हैं कि आप एक लाइट वर्कर हो, ठीक है, आपको हमेशा अपनी अपनी चीज़ों के ऊपर ध्यान देना है, अपने ऊपर यहाँ पर देना है और अपने कॉन्फिडेंस लेवल को हमेशा अप करके रखने की ज़रूरत है। लोगों को यहाँ पर माफ़ करने की ज़रूरत है। स्ट्रेटजी बनाओ, पीस में रहो, शांति में रहो, ठीक है, यहाँ पर अपने आप को जानो, अपने आप को पहचानो, ठीक है। डेफिनेटली यहाँ पर एक गेट जो भी आप मांग रहे हो वो डेफिनेटली आपकी तरफ आ रहा है, ठीक है। तो ईश्वर का ये संदेश था फ्रेंड्स आपके लिए। तो इस रीडिंग को मैं यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रीडिंग रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like, comment, subscribe. Thank you, thank you so much and bye.